हम लोग देख रहे हैं, आज हम लोग कैपेसिटर का वर्किंग देखेंगे। कैपेसिटर जो है रजिस्टर के बाद यूज होने वाला सबसे ज़्यादा कंपोनेंट है, सबसे ज़्यादा यूज होने वाला। अलग अलग साइज में कैपेसिटर आपको पाया जाता है, अलग अलग साइज का अलग अलग रेटिंग का कैपेसिटर मार्केट में अवेलेबल है। रजिस्टर के बाद सबसे ज़्यादा यूज होने वाला कंपोनेंट जो है वो आपका कैपेसिटर ही होता है, ठीक है। मार्केट में किसका अलग अलग साइज है, अलग अलग रेटिंग का मिलता है, ठीक है। बहुत से कंपोनेंट में इसका इलेक्ट्रिक एनर्जी स्टोर। कैपेसिटर होता क्या है, इसमें दो कंडक्टिंग प्लेट होता है, ठीक है, जिसमें एक बीच में डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल होता है जो इंसुलेटिंग मटेरियल से एक दूसरे से आइसोलेट होता है, इंसुलेट होता है, ठीक है। इसको हम लोग क्या काम कर रहे हैं, एक वोल्टेज सप्लाई दे रहे हैं, यानी डीसी वोल्टेज से जोड़ दे रहे हैं, एक बैटरी से जोड़ दे रहे हैं, we volt से जोड़ दे रहे हैं, ठीक है। एक इसमें कोई ये अभी जो प्लेट है वो न्यूट्रल है, न्यूट्रल है इसका मतलब दोनों प्लेट, टॉप प्लेट और बॉटम प्लेट न्यूट्रल, इसका मतलब जितना प्रोटॉन्स है उतना ही इलेक्ट्रॉन्स है। देख रहे हैं आपका, जितना प्रोटॉन्स उतना इलेक्ट्रॉन, जितना प्लस चार्ज उतना माइनस चार्ज, मतलब इलेक्ट्रिकली क्या है, न्यूट्रल, न्यूट्रल है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है ये, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, जैसे पॉजिटिव सप्लाई देंगे तो ये जो चोट्टा, ये जो यहाँ पे आप देख रहे हैं, ठीक है, ये ध्यान दीजिए, ये जो आपका प्लस टर्मिनल है बड़ा कमीना है, ठीक है। ये क्या काम करेगा, ये टॉप प्लेट पर से जो इलेक्ट्रॉन है इसको क्या करेगा, अपनी ओर खींचेगा, इलेक्ट्रॉन सबको अपनी ओर खींचेगा। और इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, जो जानते हैं अट्रैक्शन का गुण किसमें होता है, अपोजिट चार्ज के बीच में होता है। ये पॉजिटिव है तो ये कमीना किसको खींचेगा, ये इलेक्ट्रॉन्स को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा। और इस इलेक्ट्रॉन को ये निगेटिव टर्मिनल क्या करेगा, भाई ये सेम चार्ज है, कभी भी जानते हैं एक लड़का एक लड़का को थोड़े प्रपोज करता है, लड़का लड़की को प्रपोज करता है। ये बेचारा देख रहे हो अपनी महबूबा को यानी निगेटिव इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ बुलाया, लेकिन यहाँ पे जो है भाई इसकी बहन है भाई निगेटिव चार्ज, ये क्या काम करेगा, इसको रिपेल कर देगा, इसको यहाँ पे टिकने नहीं देगा। ये मान लो ठीक है, इसको पटने वाला है नहीं, ठीक है, ये यहाँ से भगाएगा। मतलब आपका जो यहाँ पे एक चीज़ स्पष्ट है, जो क्या काम होने वाला, ये प्लस जो है, ये पॉजिटिव चार्ज, चार्ज ये क्या पॉजिटिव जो टर्मिनल है बैटरी का, ये क्या काम करेगा, इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचेगा, और निगेटिव टर्मिनल क्या होगा, इस इलेक्ट्रॉन को रिपेल करेगा, पुश कर देगा टुवर्ड द बॉटम प्लेट, ठीक है। यानी टॉप प्लेट से इलेक्ट्रॉन को पॉजिटिव टर्मिनल खींचेगा और इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, बॉटम प्लेट पे जाकर रिपेल करेगा, ये काम करेगा। देख रहे कर रहा है, कर रहा है बेचारा, कर रहा है, इलेक्ट्रॉन्स को खींच रहा है, खींच रहा है और इलेक्ट्रॉन को निगेटिव टर्मिनल रिपेल कर रहा है बॉटम प्लेट के पास। इस तरह से क्या होने वाला है भाई, देखिए क्या कमाल। इस तरह से टॉप का प्लेट उस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और बॉटम का प्लेट पे निगेटिव चार्ज आ जाएगा। टॉप का प्लेट पे पॉजिटिव चार्ज और बॉटम के प्लेट पे निगेटिव चार्ज, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को उसने खींच लिया था पॉजिटिव टर्मिनल, इलेक्ट्रॉन खत्म हो गया, इलेक्ट्रॉन के लॉस के कारण से जो चार्ज डेवलप होता है उसको पॉजिटिव चार्ज कहते हैं, और इलेक्ट्रॉन को गेन होने से जो चार्ज डेवलप होता है उसको निगेटिव चार्ज कहते हैं। अब यहाँ पे क्या होगा भाई, चार्ज के डेवलप होने के कारण पोटेंशियल डेवलप होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगा, और इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण से क्या होगा, एक पोटेंशियल डिफरेंस उत्पन्न होगा, ठीक है। और पोटेंशियल डिफरेंस जो होता है वो डेवलप्ड वोल्टेज जो होता है वो सप्लाइड वोल्टेज के बराबर होता है, यानी जितना भी है उतना ही यहाँ पे वोल्टेज डेवलप होगा, यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप होगा इस चार्ज के कारण से। और इस इलेक्ट्रिक फील्ड का जो वैल्यू होता है वो वोल्टेज अपॉन डिस्टेंस, ठीक है, वोल्टेज आपका सप्लाई वोल्टेज है और डिस्टेंस दो चार्ज प्लेट के बीच का डिस्टेंस है, ठीक है। जितना स्मॉल डिस्टेंस होगा उतना ही ज़्यादा इलेक्ट्रिकल फील्ड क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगा, ठीक है। और डिस्टेंस दोनों के बीच का जितना ज़्यादा होगा इलेक्ट्रिक फील्ड उतना कम होगा। और वोल्टेज यानी इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वोल्टेज का और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है डिस्टेंस बिटवीन टू प्लेट्स का, ठीक है। दोनों प्लेट्स के बीच का जो डिस्टेंस है उसका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल और जो सप्लाई वोल्टेज है उसका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होने वाला है। अब हम लोग क्या करते हैं, सप्लाई वोल्टेज हटा देते हैं तो भी इस पर चार्ज रहेगा ही, चार्ज भागने वाला नहीं है। ये भाई टॉप प्लेट पे पॉजिटिव चार्ज रहेगा ही और बॉटम प्लेट पे निगेटिव चार्ज। इसको क्या करते हैं, लोड से जोड़ देते हैं। लोड के रूप में यहाँ पे बल्ब लेते हैं, ठीक है, और बल्ब ले रहे हैं, यहाँ पे देख रहे हैं कि स्विच नजर आपको आ रहा है, यहाँ पे ऊपर में स्विच। इस स्विच को हम लोग जैसे ही देखिए कमाल होने वाला है, ध्यान से सुनिएगा। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे, इस क्या काम करें, इस पथ को हम लोग कंप्लीट करने के लिए स्विच को क्लोज कर, स्विच जैसे ही क्लोज करेंगे तो अब देखिए अब क्या होने वाला है। अब इससे पहले देखिए ये इलेक्ट्रॉन जो बॉटम प्लेट पे जमा हो रहा था और टॉप प्लेट पे क्या था भाई, पॉजिटिव चार्ज था और बॉटम प्लेट पे निगेटिव चार्ज था। ये इलेक्ट्रॉन भाई प्रोटॉन्स के पास जाना चाहता था, प्लस चार्ज के पास जाना था, लेकिन बीच में एक बाबू है, डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल जो है ना, इसका बाबू है, एक बाप जो है ना, ये साले इसको इस जो है अपनी बेटी को अपने होने वाला फ्यूचर वाला दामाद से मिलने नहीं देना चाहता है। तो बेचारी कर क्या करेगी, बेचारी मिलना चाहती है, मिलने नहीं दे रहा है अगर बाबूजी। डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल जो इंसुलेटिंग मटेरियल करंट नहीं जाने दे रहा है इलेक्ट्रॉन को, इलेक्ट्रॉन उसको उस बैरियर को पार ही नहीं कर सकता है। बेचारी दिमाग लगाती है, बैरियर नहीं पार करेंगे, नहीं करने देना, तू अगरा वहां पे, हम साला रास्ते चेंज कर लेंगे। ये देखिए क्या काम करता है, रास्ता चेंज कर लेगा इलेक्ट्रॉन, देखिए बल्ब से होते हुए चला जाएगा। और देखो एक बात, जितना इलेक्ट्रॉन जाएगा ठीक है बल्ब से होते हुए, तो बल्ब भाई इसको भी, बल्ब को भी फायदा है। मान लो यहाँ पे जो गार्ड होगा, गार्ड के पास से जाएगा तो अगर रुपया देगा ना गार्ड को तो फायदा। चलिए बल्ब के पास जा रहा, बल्ब क्या होगा आपका, ग्लो करेगा, और जितना इलेक्ट्रॉन जाएगा वहां पे ठीक है उतना प्रोटॉन्स को क्या करेगा, न्यूट्रलाइज कर देगा, मतलब प्रोटॉन्स को हटा जाएगा। इसलिए याद रखना दोस्तों, लाइफ है लाइफ, लड़की मत आने देना लाइफ में, लड़की आएगी आपके जीवन को स्वाहा। देखो कैसे इलेक्ट्रॉन जो है प्रोटॉन को स्वाहा करेगा, इसी तरह से लड़की जो है वो लड़का की लाइफ को स्वाहा कर रहा है। देखो इलेक्ट्रॉन जा रहा है बल्ब से होते हुए स्वाहा करेगा प्रोटॉन्स को, ये देखिए स्वाहा। इसी तरह से ये इलेक्ट्रॉन्स जितना है ये मूव करेगा और सारा प्रोटॉन्स को खत्म कर देगा। अब धीरे धीरे ये इलेक्ट्रिकली क्या होगा, डिस्चार्ज हो गया, कोई चार्ज नहीं बचा है प्लेट पे, कोई चार्ज नहीं, फुल्ली डिस्चार्ज हो चुका है ये। अब इस पे कोई चार्ज नहीं है इन प्लेट्स के ऊपर, ठीक है, सिंपली। तो इस तरह से ये वर्क कर रहा है। आपने देखा था किस तरह से चार्ज हुआ था और किस तरह से ये डिस्चार्ज भी हो गया लोड से कनेक्ट करने के दौरान। क्योंकि ये प्रोटॉन्स जो इस पे था ना ऊपर वाला पे पॉजिटिव चार्ज, वो निगेटिव चार्ज को अट्रैक्ट कर रहा था, तो बल्ब से होते हुए क्या गया, चला गया, ठीक है। तो जब भी आप इसको क्या काम कर रहे हैं, एक बैटरी से जोड़ रहे हैं, एक इसको वोल्टेज दे रहे हैं, सप्लाई दे रहे हैं, तो यहाँ पे क्या होगा, चार्ज डेवलप होगा। और चार्ज डेवलप होगा ना तो इसमें एक चीज़ याद रखिएगा, चार्ज को ये क्या काम, इलेक्ट्रिक फील्ड होगा तो चार्ज को स्टोर करेगा, और चार्ज को स्टोर करने का जो कैपेसिटी होता है ना इस प्लेट का, उसी को हम लोग कैपेसिटेंस कहते हैं। कोई पूछेगा भाई कैपेसिटेंस क्या होता है, तो दो प्लेट्स का जो चार्जिंग, जो दो कंडक्टिव प्लेट्स का, ठीक है, चार्ज को, इलेक्ट्रिकल चार्ज को स्टोर करने का जो कैपेसिटी होता है that is called capacitance. It is denoted by C. Capacitance को हम लोग सी से डिनोट करते हैं, किससे, सी से। और इलेक्ट्रिकल चार्ज स्टोर करने की जो कैपेसिटी होता है उसको क्या कहते हैं, कैपेसिटेंस कहते हैं। कैपेसिटेंस यानी यहाँ पे जो क्यू अपॉन we इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है। कैपेसिटेंस का फॉर्मूला क्या होता है, क्यू अपॉन we. ऐसा क्यों, ऐसा इसलिए आया क्योंकि यहाँ पे वी जो होता है आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है क्यू का, ठीक है, we directly proportional Q, ठीक है। या आप ये भी बोल सकते हैं, हम्म, या क्यू ये भी बोल सकते हैं आप, क्यू जो, एक सेकेंड, ये जो क्यू आपका है डायरेक्ट जो चार्ज स्टोर होगा ना वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है अप्लाइड वोल्टेज का। वोल्टेज जितना ज़्यादा अप्लाई होगा, देखे थे इलेक्ट्रिक फील्ड उतना ज़्यादा था, इलेक्ट्रिक फील्ड जितना ज़्यादा होगा चार्ज जो है इलेक्ट्रिकल फील्ड के रूप में उतना ही ज़्यादा स्टोर होगा। इलेक्ट्रिक कैपेसिटर का जो मेन काम है ना, ये चार्ज को इलेक्ट्रिकल फील्ड के रूप में स्टोर करने का काम करता है, चार्ज को इलेक्ट्रिकल फील्ड के। जब भी यहाँ पे चार्ज डेवलप होगा क्या करेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगा और इलेक्ट्रिकल एनर्जी को क्या काम करेगा, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को स्टोर करेगा इलेक्ट्रिक फील्ड के रूप में। यानी जो चार्ज स्टोर होगा क्यू, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है सप्लाई वोल्टेज we का। यहाँ पर प्रोपोर्शनल का साइन जब हम लोग हटाते हैं तो एक कांस्टेंट आता है सी, या सी बराबर हम लोग लिखते हैं क्यू अपॉन we, ठीक है। और इसका यूनिट होता है फेराडे होता है, और इसका मिली फेराडे भी होता है, माइक्रो फेराडे भी होता है और पिको फेराडे भी होता है, जो स्मॉल यूनिट है, जो फेराडे जो है वो एक लार्ज यूनिट है, ठीक है। इसको क्या काम करना है, आपको चार्ज को बढ़ाना है, इसका इलेक्ट्रिक फील्ड को बढ़ाना है, तो आप क्या करना है, सप्लाई वोल्टेज को बढ़ा दीजिए, आपका बढ़ जाएगा, क्योंकि सप्लाई वोल्टेज का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। तो अलग अलग रेंज का कैपेसिटर है, हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे। अब हम लोग बात करते हैं इसका कैपेसिटेंस क्या होगा। तो किसी भी कैपेसिटर का जो कैपेसिटेंस होता है वो मेनली तीन बात पे डिपेंड करता है, एरिया ऑफ प्लेट पे, डिस्टेंस बिटवीन the plates और electrical permittive permittivity of dielectric material पे। तीन चीज़ पे मेनली डिपेंड करता है, ठीक है। कैपेसिटेंस, यदि प्लेट का जो प्लेट है यहाँ पे, इस प्लेट का एरिया जितना ज़्यादा होगा उसका कैपेसिटेंस उतना ज़्यादा होगा, मतलब कैपेसिटेंस सीधा समानुपाती होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसका, एरिया का, और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है दो प्लेट के बीच के डिस्टेंस का, देख रहे हैं। और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है परमिटिविटी ऑफ डाइलेक्ट्रिक मटेरियल, जो इसके बीच में दो प्लेट के बीच में जो डाइलेक्ट्रिक मटेरियल यूज किया गया है उसके परमिटिविटी का भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। एक चीज याद रखिएगा। और यहाँ पे सप्लाई वोल्टेज भी हम लिख सकते थे, सप्लाई वोल्टेज का भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कैपेसिटेंस, ठीक है, ये भी लिख सकते हैं।
ध्यान रखें। तो एरिया का तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया सबसे पहले कैपेसिटेंस, उसके बाद डिस्टेंस का क्या हो गया, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया, इलेक्ट्रिकल परमिटिविटी का भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है, जो डाइलेक्ट्रिक मटेरियल का इलेक्ट्रिकल परमिटिविटी है। यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड जो, जो भी बनता है, ठीक है, वो आप सिंपल देख सकते हैं। ये परमिटिविटी ऑफ इलेक्ट्रिकल मटेरियल जो होता है उसको हम ई से डिनोट करते हैं, ई बराबर लिख सकते हैं E naught into E R, ठीक है। आप सिंपल यहाँ पे एक चीज़, एक सेकेंड, अब यहाँ पे ये कैसे प्रभावित करता है यदि पूछोगे, ठीक है, जो ये सर डाइलेक्ट्रिक मटेरियल जो है ये कैसे प्रभावित करता है, तो देखिए डाइलेक्ट्रिक मटेरियल जो होता है ना इंसुले, इंसुलेटर होता है, मतलब इसमें जो इलेक्ट्रॉन है मूव तो नहीं कर सकते, सॉलिड की तरह होते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या होगा, अपनी ओर से अपनी तरह से अरेंज होते हैं, ठीक है, अलायंस होते हैं प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स। लेकिन, लेकिन जब इसको हम लोग वोल्टेज सप्लाई करते हैं तो ये इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स जो है ये अप्लाइड वोल्टेज के अनुसार से अपने आप को अलाइन करते हैं। यानी जो टॉप प्लेट पे चूंकि पॉजिटिव चार्ज है तो ऊपर में इलेक्ट्रॉन्स रहेगा, और यहाँ पे बॉटम प्लेट पे क्या है, इलेक्ट्रॉन्स है, तो यहाँ पे आपको क्या रहेगा, पॉजिटिव चार्ज रहेगा, ठीक है। जब सप्लाई दीजिए इस तरह से, तो इसका जो इलेक्ट्रिक फील्ड, देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड जो अपने चार्ज डेवलप हुआ इसके कारण से जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, और अंदर इसके अंदर जो इंसुलेटिंग मटेरियल के अंदर का जो आपका प्रोटॉन्स इलेक्ट्रॉन है उसका इलेक्ट्रिक फील्ड है, एक दूसरे को अपोज करता है, ठीक है। तो यदि आप लोग अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल Polytechnic Guru को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए Polytechnic Guru को, ठीक है। और यदि आप लोग फर्स्ट सेमेस्टर का पॉलिटेक्निक का क्लास करना चाहते हैं तो मैं पाँच, पाँच दिसंबर या दस दिसंबर से एक बैच स्टार्ट करूंगा, आप लोग क्लास मेरा ज्वाइन कर सकते हैं। Kadrabad Darbhanga technical point, Kadrabad Darbhanga. Online class करना चाहते हैं प्ले स्टोर से मेरा YouTube app Polytechnic Guru download कर ले आप लोग।